एक फरवरी को वित्मंत्री पियोश कोईल ने जब आम बजट का एलान किया था उस वक्त पियम मोधी से लेकर दवाम केंद्रे मंत्रियों ने इसकी जम कर तारीफ की थी पियम मोधी ने तो इसे किसानों को मस्बूती देने वाला करार दिया था सरकार मान रही थी किस बजट के बादो किसानों को नुभा लेगी लेकिन लगता है किस सरकार अपनी कोशिश में नाकाम्याब रही है तबी तो किसान सभा ने मोधी सरकार के बजट को पूरी तरह से नकार दिया है देश के नदाता मोधी सरकार की नीदियों से किस कदर खफा हैं? ये हिंदी पट्टे के तीन राज्यों में हुए जुनावी नतीचों से साफ साहिर हुता है मीडिया रिपोर्ट्स बताती हैं कि किसानों की नाराज्की ही बीजेपी की रहा में रोडा बनी और तीन एहम राज्यों पाटे के हाथ से फिसल कए यही वज़ा है कि मोधी सरकार ने अपने अंतरिम बजट में किसानों को लुभाने के लिए कई लोक लुभावन वादों का ऐलान कर दिया सरकार सोच रही थी कि इस बजट के अलान के बाद उसके अच्छे दिन जरूर आ जाएंगे लेकिन किसान सभा ने मूदी सरकार के बजट को पूरी तरह से रकार दिया है इतना ही नहीं वामदलों के समर्थन वाले किसान संगठन अखिल भारते किसान सभा ने तो 13 फरवरी को इसके खिलाफ देश्व्यापी प्रदर्शन करने की खोशना भी की है भारते कवनिस पार्टे के वरिष्ट निता अतुल अंजान ने बताया कि अंतरिम बजट गाउं, किसान और गरीब विरोती है उन्होंने कहा कि मूरी सरकार दो सालों से किसानों की आई दोगुना करने का दावा कर रही है लेकिन बजट में प्रधान मंतरी किसान सम्मान नेधी के नाम पर किसानों को प्रती महा 500 रुपए देने जैसी खोशना निराश करने वाली है उन्होंने किसान सम्मान निधी को छलावा करा दिया साथ ही दावा किया कि सरकार क्रिशी शेतर को मिल रही सबसीडी को भविशे में खत्म कर देगी लेकिन हम ऐसा नहीं होने देंगे डेवी लाइफ की रिपोर्ट